an ki matra wale shabd। हेलो पेरेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग ठीक होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। तो आज का हमारा टॉपिक है an ki matra wale shabd। ये तो वर्कशीट हो गई जो आप बच्चों को प्रैक्टिस करवाएंगे, इसको हम बाद में बताते हैं। पहले तो आप देख लीजिए कि an ki matra wale shabd बनते कैसे हैं और अं की मात्रा लगाई कैसे जाती है, ठीक है। तो देखेंगे जो ये अंग है, मतलब जो ये शब्द है, जो ये अक्षर है, उसके ऊपर जो अं की मात्रा वो होती है जो अक्षर के ऊपर बिंदी रखी जाती है, ठीक है। जैसे देखिए आ आपने लिखा और आ के ऊपर आपका ये जो बिंदी लगती है इसको कहते हैं अं की मात्रा, ठीक है। इसकी ध्वनि जो निकलती है आपकी वो नाक से भी निकलती है और मुंह से भी निकलती है, दोनों से, ठीक है। तो इसलिए इसको अनुस्वर भी बोलते हैं, ठीक। तो an ki matra wale shabd कैसे बनते हैं, जिसमें अक्षर के ऊपर जो बिंदी होती है लगी होती है वो हम बोलते हैं an ki matra wale shabd, उनको हम बोलते हैं an ki matra wale shabd, ठीक है। तो देख लेते हैं यहाँ पे कौन-कौन से हमारे शब्द हैं। जैसे देखिए ये अंत, ठीक है, ये संत, हंस, नंद, जंग, ये सारे जो शब्द हैं वो अं की मात्रा से बने हुए हैं, ठीक है। और जब भी आप बच्चों को बोल के प्रैक्टिस करवाएंगी, जब भी बच्चों से आप कहेंगी पढ़ने के लिए, तो थोड़ा सा रुक के आप जब आगे बढ़ेंगे, जैसे कि ये अगर अंत है तो पहले आप ऐसे पढ़िए उसको, अंत, ठीक है। तो ये बच्चे को क्लियर हो जाएगा कि बिंदी लगी हुई है यहाँ पे, तो ये हमारा अं की मात्रा वाला शब्द है, ठीक है। उसी तरीके से आप बच्चों को भी बुलवाइए ताकि उस, उसको ये चीज़ क्लियर हो जाए, ठीक है। उसके बाद देखिए ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए उसको अच्छे से समझ में आ जाए। फिर ये देखिए अक्षर जोड़कर शब्द लिखें, ठीक है। फिर इस तरीके से आप प्रैक्टिस करवा दीजिए। जैसे देखिए अंत है तो पहले अ, फिर उसके ऊपर क्या लगेगा, बिंदी लगेगी, अं की मात्रा लगेगी, फिर ये हो जाएगा त, अंत, ठीक है। इसी तरीके से संत, फिर हंस, ठीक है, फिर नंद, फिर जंग। इसी तरीके से आप ये प्रैक्टिस करवा दीजिए, ठीक है। तो ये इस चीज़ से बच्चों को क्लियर भी हो जाएगा अच्छे से कि क्या, कौन सी हमारी अं की मात्रा होती है और वो कैसे बोली जाती है, अं की मात्रा लगा के शब्द को कैसे बोला जाता है। और फिर देखिए इस तरीके की जब बच्चा आपका समझ जाए कि अं की मात्रा लगती कैसे है, उसको पढ़ा कैसे जाता है, तो इस तरीके की वर्कशीट तैयार कर लीजिए। ये थोड़ा सा ही मैंने तैयार किया है आपको सिर्फ बताने के लिए, आप चाहें तो दो तीन पेज में भी इसको तैयार कर सकती हैं, ठीक है। तो जैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पतंग, आग, अंग, ये मिलके अक्षर मतलब मिलावटी अक्षर हैं इसमें, ठीक है, शब्द हैं। जैसे an ki matra wale shabd भी हैं और बिना an ki matra wale shabd भी हैं। तो आप बच्चे को इस तरीके से वर्कशीट तैयार कर लीजिए। उसके बाद बच्चे से कह दीजिए जिसमें अं की मात्रा लगी हो उसको आप सर्कल करो। जैसे ये है पतंग, यहाँ पे पतंग, यहाँ पे अं की मात्रा लगी हुई है तो बच्चा इसको सर्कल करेगा कि ये हमारा अं की मात्रा वाला शब्द है। फिर यहाँ पे अंग, वो पढ़ के फिर अंग को सर्कल करेगा। फिर इसी तरीके से नंद, ये आपका हो गया नंद, नंद पे सर्कल करेगा। इसी तरीके से जितने भी अंग वाले शब्द हैं उसको आपको बच्चों से सर्कल करवाना है, ठीक है। जैसे बंदर, फिर बसंत, ठीक है, फिर कंगन, फिर हंस, फिर संत। तो इस तरीके से वो बोलेगा भी और सर्कल भी करेगा और उसकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पे है an ki matra लगाओ, ये शब्द आपके लिखे हुए हैं, इस तरीके से भी बच्चों को प्रैक्टिस करवा दीजिए, उसको मात्रा लगाना भी आ जाए, ठीक है। इस तरीके से तो वो मात्रा पहचानने, पहचान के सर्कल करना सीख लिया है और इस तरीके से वो जो है an ki matra वाले, an ki matra लगाकर शब्द लिखना सीख जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे जग लिखा हुआ है, गंगा लिखा हुआ है, चप्पा लिखा हुआ है, तो इसमें सिर्फ an ki matra लगानी है, जैसे जंग, फिर गंगा, फिर चंपा, फिर खंभा, फिर वंश, सिर्फ an ki matra यहाँ पे लगा लें, लंका, फिर रंग, पंख, चंदा, कंस, घंटा, ठीक है, अंडा, तंग, अंश, झंडा, रंग, मंद, डंडा, ठीक है। इस तरीके से आपको पूरी प्रैक्टिस करवा लेनी है बच्चों से। एंड आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आया हो, और अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ऑलवेज बी हैप्पी।